तो चलिए गाइस, एक और नए वंडरफुल लेक्चर में हम देख लेते हैं आप एक नया टॉपिक। तो आज जो हम टॉपिक लेने जा रहे हैं वो आपका क्लास इलेवन जो फिजिक्स है उसी का एक टॉपिक है, जो कि मैंने आपको बताया था पिछले लेक्चर में। और आज हम बात करेंगे estimation of a very small जो है क्या डिस्टेंसेस, जैसे कि आपका मॉलिक्यूल्स है, जिस मतलब जो साइज होता है किसी भी मॉलिक्यूल्स का उसकी। तो हमने आपको एक पैरेलैक्स मेथड बताई थी, उसमें हम क्या कर रहे थे कि अर्थ से लेके मून तक की दूरी को नाप रहे थे, अर्थ से कोई जो है दूर का कोई स्टार है उसकी दूरी को नाप रहे थे। लेकिन आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम बहुत छोटी छोटी जो है डिस्टेंस जो होती हैं, चाहे हम क्या करें आपका एक स्मॉल साइज ले लें, एक मॉलिक्यूल्स का या एटम का साइज ले लें, उसकी हम बात करेंगे। तो उसको किस तरह से मेज़र किया जाता है, कि हमारे पास इसके लिए भी डायरेक्ट मेथड है क्या इनडायरेक्ट मेथड है, इन सभी की बात हम करेंगे। तो इस लेक्चर में बिल्कुल बने रहिए। इस लेक्चर को देखने के बाद आपको दुनिया का कोई लेक्चर जो है ज़रूरत नहीं पड़ेगी देखने के लिए। तो बिल्कुल आपको मैं सिंपल में बताऊंगा, जो भी डेरिवेशन की नीड होगी वो यहाँ पे आपको मैं करा दूंगा, तो आपके लिए और कहीं जाने का आपको ज़रूरत नहीं है। तो चलो इसकी हम शुरुआत करते हैं। क्या लिखा है यहाँ पे, यहाँ पे लिखा है to measure a very small जो है साइज। बोल रहा है कि जब हम मेज़र करते हैं या मेज़र करने के लिए कोई भी स्मॉल साइज के लिए, जैसे कि आपका क्या है like that of a molecule, जिसकी रेंज हो आपकी कितनी हो ten the power minus eight से लेके आपकी ten the power minus ten. अब एक्चुअल में आप सोचो कि ten the power minus ten, ten the power minus eight, इनकी जब ये पावर लगती है तो इसका मतलब ये होता है कि बहुत बहुत छोटी क्वांटिटी होती है और इनको देखना जो है एक नेक्ड आई से इम्पॉसिबल है, है ना। आपने जो है कभी भी देखा होगा तो आप क्या मॉलिक्यूल्स को देख पाते हो क्या, क्या आप जो है किसी एटम को देख पाते हो? नहीं। अब इसका जो मतलब क्या होता है, जो आपकी ten the power minus ten होता है, इसका मतलब होता है कि वन को लें और उसके अपॉन में हम क्या कर दें, एक दो तीन चार पाँच छः ऐसे करके दस जीरो लगा दें, उसे हम बोलते हैं आपका क्या ten the power minus ten. इतना छोटा होता है आपका क्या एक एटम या कोई मॉलिक्यूल्स। तो उसकी जब हम कोई भी डिस्टेंस निकालने के लिए जो है यूज़ करते हैं इंस्ट्रूमेंट वगैरह, तो उसको जो है क्या होना पड़ता है, इस वाली रेंज में आना पड़ता है। मतलब कि जो उसकी क्या कर पाए वो ten the power minus eight तक या फिर ten the power minus ten तक वो रेजोल्यूशन ले पाए, उतना वो जो है उसको जो है क्या कर पाए, उसको जूम करके जैसा भी हो उसको इतनी रेंज तक वो ले पाए। तो इस तरह के इंस्ट्रूमेंट अभी आपके हालांकि में बन गए हैं, लेकिन जो है पहले के समय में हम किस तरह से, या फिर हम बोल सकते हैं जो साइंटिस्ट थे उस समय में वो किस तरह से जो है किसी भी मॉलिक्यूल्स का, और आज भी हम उस पद्धति का उपयोग करते हैं कि किसी भी हम मॉलिक्यूल्स का जो है साइज वगैरह को मेजर करते हैं, तो वही सब हम इस लेक्चर में देखेंगे। यहाँ पे लिखा है कि we have to adapt special methods, तो इसके लिए हमें कुछ स्पेशल मेथड्स की ज़रूरत होती है। और we can not use a screw gauge, है ना। ये स्क्रू गोज को मैंने आपको जो है पिछले लेक्चर में बताया था, एक तरह का इंस्ट्रूमेंट होता है जो कि करता है ten the power minus five तक मीटर तक के हमें measurement देता है। तो ये जो है हमारा क्या है स्क्रू गोज था, और सिमिलर इंस्ट्रूमेंट का हम यूज़ कर, जो है नहीं कर पाते हैं ना, can not लिखा है याद रखिएगा, can not use, इनका यूज़ नहीं कर पाते हैं। इवन आप बोल रहे हैं आपका माइक्रोस्कोप कोई क्यों ना ले ले, वो भी इसमें क्या हो जाता है हमारा फेल हो जाता है, उसकी भी कुछ सर्टेन लिमिटेशन आ जाती है ना।
और आगे बोला इन्होंने कि ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप जो होता है आपका, ऑप्टिकल का मतलब होता है जो भी लाइट वगैरह की हम बात करते हैं उसे हम ऑप्टिकल में ले लेते हैं। तो जो ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप होता है जो कि यूज़ आता है किसके लिए, आपका विजिबल लाइट टू लुक करने के लिए, हमारा देखने के लिए at the system under investigation. तो जो विजिबल लाइट की रेंज में जो रहता है आपका विजिबल लाइट का मतलब हम यूज़ वगैरह करते हैं वहाँ पे और उससे जो है देखते हैं, लुक करते हैं किसी भी जो हमारा एक इन्वेस्टिगेशन चल रही होती है उसको। तो बोल रहे हैं कि भाई ये जो लाइट रहती है वो क्या है, एक वेव नेचर है। अब आप बोलोगे यार ये वेव नेचर का क्या फंडा है, तो मैं छोट में आपको बता दूँ ये वेव नेचर का क्या होता है कि जितनी भी आपकी लाइट जो रहती हैं वो एक वेव की तरह रहती हैं। और वेव तो आपने देखी होंगी, वेव मतलब कि कुछ इस तरीके से जो प्रोपोगेट करती हैं आपकी, देखी होगी आपने, तो उसे हम बोलते हैं आपकी वेव। तो ये जो लाइट है वो भी एक वेव नेचर शो करती है, ऐसा जो है अभी स्टडी में पाया गया और आपको जो है क्लास ट्वेल्थ में आपको आसानी से इसके बारे में समझोगे। तो जो लाइट है उसका एक <clears throat> वेव लाइक फीचर है या नेचर है। तो जो resolution to which an optical microscope can be use the wavelength of light, है ना। तो बोल रहे हैं कि जो हमारा वेव नेचर का होने के कारण जो रेजोल्यूशन होता है एक जो है ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप के लिए कैन बी यूज आता है, उपयोग में लिया जाता है उस वेवलेंथ ऑफ अ लाइट के लिए, जो कि आप आगे चल के स्टडी करोगे क्लास ट्वेल्थ में। मतलब क्या है कि आपको वो माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ती, उस ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ती है जो कि उस वेव की मतलब का उसका क्या कर पाए, जो भी उस वेव नेचर का है, जो भी लाइट आपकी जिस वेव नेचर को शो कर रही है उसको देख पाए। आपने एक और मैं बता दूं आपको, जो भी आप डिफरेंट कलर देखते हो तो उन डिफरेंट कलर का जो है कारण ये होता है कि उनकी डिफरेंट वेवलेंथ होती है। जैसे कि आप रेड कलर देख पाते हो क्योंकि रेड की अलग एक वेवलेंथ है जो कि आंख में आपकी जो रेटिना है उसमें जाके वो हिट कर रहा है। जैसे आप येलो कलर देख पाते हो तो येलो कलर का क्या कारण है कि वहाँ पे उस येलो कलर की एक डिफरेंट वेवलेंथ है जो कि आपकी जो आँख के पीछे आपने पढ़ा होगा क्लास टेंथ में एक रेटिना होती है, वहाँ पे कुछ सेल्स वगैरह लगे होते हैं, वहाँ पे जाके वो उधर हमको जो ब्रेन में क्या करता है वो एक इम्पल्स भेजता है। इस तरह से वहाँ पे हमको एक कलर वगैरह देखते हैं। तो एक ऑप्टिकल जो हमारा माइक्रोस्कोप होता है, यदि हमें उसमें क्या करना हो, एटम वगैरह का, मॉलिक्यूलर वगैरह का जो है साइज देखना हो, करना हो, तो उसके लिए हमें ये करना पड़ेगा, उसको उस रेंज में लाना पड़ेगा, उसको उसना रेजुलेशन लेना पड़ेगा। अब एक और बात जो है, एक और बात जो है बच्चों को कंफ्यूज ये करती है कि जब हम लाइट की बात करते हैं तो वो जो होती है हमारी वेव की तरह कैसे नेचर शो कर लेती है, उसकी भी हम जो है थोड़ी सी बात बता देते हैं आपको। तो होता क्या है कि आपने क्या क्या देखा होगा, कोई भी एटम देखा होगा, एटम में आपने जो है किस तरह से आपके कुछ सेल्स वगैरह देखे होंगे, ऐसे करके ये आपके सेल्स होते हैं और बीच में कहीं पे एक न्यूक्लियस होता है। तो होता क्या है कि जब हम क्या करते हैं यहाँ पे, जब हम हमने ये भी देखा इसके पास कुछ इलेक्ट्रॉन वगैरह होते हैं इस तरीके से, तो जब इस इलेक्ट्रॉन को क्या करा जाता है, हीट वगैरह या एनर्जी दी जाती है, तो ये क्या होता है, एक्साइट होकर कहीं दूसरे सेल पे आ जाता है। यहाँ पे आ गया मान के चलिए। तो जब ये क्या करता है, जब यहाँ पे जा रहा होता है तो ड्यू टू इनर्शिया के कारण वो क्या करता है, अपना एक ऑसिलेशन स्टार्ट कर देता है और उस, उस ऑसिलेशन के चलते हुए वो एक वेव एमिट करता है और उस वेव के कारण हमें डिफरेंट जो है क्या होते हैं कलर दिखते हैं।
तो उस कलर की रेंज में आने के लिए उतना जो है हमको पावरफुल माइक्रोस्कोप चाहिए। इतना ऐसा इसमें बात में बताया गया, और बताऊंगा कंफ्यूज हो गए, कोई मतलब नहीं है। उन्होंने खुद बोल दिया कि इस बारे में, इस टॉपिक के बारे में डिटेल में स्टडी करोगे क्लास ट्वेल्थ में, तो कोई मतलब नहीं है। यदि मैं आपको इधर पे पूरी पूरी जो है सारी बातें बताऊँ, कोई मतलब नहीं होगा, है ना। आगे देखो क्या बोला है इन्होंने। इन्होंने बोला है कि फॉर अ विजिबल लाइट के लिए जो रेंज होती है हमारी वेवलेंथ की, वो होती है हमारी कितनी, चार हज़ार एमस्ट्रॉन्ग, एंगस्ट्रॉन्ग से लेकर आपकी सात हज़ार एंगस्ट्रॉन्ग। अब ये एंगस्ट्रॉन्ग क्या मत, क्या होता है भाई, एंगस्ट्रॉन्ग होता है आपका टेन दी पावर जो माइनस टेन होता है। जब हम क्या करते हैं उसको टेन दी पावर माइनस टेन ना लिख के सीधा हम ई नोट करके लिख देते हैं, मतलब कि एंगस्ट्रॉन्ग। तो हम टेन दी पावर माइनस टेन बार बार बोलेंगे लिखेंगे तो ये हमारे लिए बहुत दिक्कत पैदा करता है। इसलिए हम शॉर्ट में इसको जब बोलते हैं तो बोल देते हैं टेन दी पावर माइनस टेन को बोल देते हैं हम वन एंगस्ट्रॉन्ग के बराबर। समझ गए होंगे आप। तो इस तरीके से ये हमारा एंगस्ट्रॉन्ग होता है। तो ये जो है हमारा क्या है कि जो चार, चार हज़ार एंगस्ट्रॉन्ग के बराबर हमारा क्या होता है, ये जो है लाइट जो हमको देखने को मिलती है। अभी आप जैसे ये जिसमें आप लेक्चर देख रहे हो तो उसमें जो इस लेक्चर में जो भी वर्ड हैं, जो भी मैं कर रहा हूँ, वो सब देख पा रहे हो। क्यों? क्योंकि ये जो भी वेव एमिट कर रहे हैं, ये जो आपको दिख रहा है, जो भी आपने यहाँ पे जो वर्ड लिखे हैं या जो भी मैंने आप लिख रहा हूँ, तो वो ऐसी वेव एमिट कर रहे हैं जो कि चार हज़ार से लेके सात हज़ार के रेंज के बीच में आ रही हैं और वो हमारी आँख के लिए एप्लीकेबल होती हैं देखने के लिए। यदि इससे छोटी हो गई तो भी आप नहीं देख पाओगे, इससे बड़ी हो गई तो भी आप नहीं देख पाओगे। तो ये सब आप क्लास ट्वेल्थ में जानोगे कि किस तरह से हम जो है कौन सी लाइट को देख पाते हैं, कौन सी नहीं देख पाते हैं, हम विजिबल ही को क्यों देख पाते हैं, ये सारे क्वेश्चन आप क्लास ट्वेल्थ में हल करोगे। मैं आपको जो है सिंपल इंट्रोडक्शन टाइप देख रहा हूँ यहाँ पे। वेवलेंथ जो होती है किसी भी वेव की, तो वो जो होनी चाहिए चार हज़ार एंगस्ट्रॉन्ग से लेकर सात हज़ार एंगस्ट्रॉन्ग होगी, तो हम उसे बोलेंगे विजिबल लाइट या विजिबल लाइट की वो उसकी रेंज है। तो बोल रहे हैं hence an optical microscope can not resolve particle with sizes जो कि स्मॉलर देन दिस. और भैया क्या है, जो हमारा ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप की हम बात कर रहे हैं तो वो क्या नहीं कर पाता, रिजॉल्व नहीं कर पाता उन पार्टिकल को जिनका साइज स्मॉलर है इस रेंज से। तो ये सब बातें भी आप जानोगे कि यार पार्टिकल को किस तरह से रिजॉल्व किया जाता है, ये एक रेजोल्यूशन क्या होता है, ये सारी बातें भी आप आगे चल के स्टडी करोगे, तो है ना। और बाकी यदि ये बोलते हैं भाई क्लास ट्वेल्थ में आप पढ़ोगे तो उससे आपका क्वेश्चन नहीं बनता है। यदि आपने उन्होंने ऐसे इस पॉइंट में बोला भाई आप क्लास ट्वेल्थ में पढ़ोगे तो आपको क्लास ट्वेल्थ, क्लास इलेवेंथ में वो क्वेश्चन आपको नहीं देंगे, वो देंगे आपको क्लास ट्वेल्थ में ही। इसलिए आप चिंतित मत होना यार कि इन्होंने ये पढ़ा है नहीं और बोल ये क्वेश्चन आ जाए, तो ऐसा कुछ नहीं है, क्वेश्चन आपका नहीं आएगा। आगे इन्होंने बोला है कि हेंस यहाँ पे मैंने पढ़ा दिया ये, तो बोल रहे हैं कि इंस्टीड ऑफ विजिबल लाइट, बोल रहे हैं मतलब कि विजिबल लाइट के अलावा जो हम यूज़ करते हैं या फिर हम जो है यूज़ कर सकते हैं वो है इलेक्ट्रॉन बीम को। अब इलेक्ट्रॉन बीम क्या होती है भैया, तो वो भी हम जरा पढ़ लेते हैं। तो बोल रहे हैं जो इलेक्ट्रॉन बीम है can be focused by a properly design electric and magnetic field. तो हम इलेक्ट्रॉन जो बीम होती है उसको हम किस तरह से कर पाते हैं, डिजाइन कर पाते हैं, जब हम एक प्रॉपरली डिजाइन करते हैं एक इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड को। तो अब ये जो भी मैं बता रहा हूँ अभी बताऊंगा, बहुत कंफ्यूजन आई है आपको, इसलिए जो इलेक्ट्रॉन बीम वाला टॉपिक है वो भी आप आगे चल के ही पढ़ने वाले हो। इसलिए मैं आपको सिंपल में बता दूं कि इलेक्ट्रॉन बीम यहाँ पे ये बोला गया है कि इलेक्ट्रॉन बीम का मतलब कि हम यूज़ करेंगे एक जो है माइक्रोस्कोप को यूज़ करेंगे जहाँ पे हम इलेक्ट्रॉन बीम का यूज़ करते हैं। तो उसके लिए जो इलेक्ट्रॉन बीम बनाई जाती है वो कैसे बनाई जाती है आपकी इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड को एक प्रॉपरली डिजाइन करके, ये यहाँ पे बताया गया है। आगे इन्होंने लिखा है जो रेजुलेशन होता है, अब देखो यहाँ पे बढ़ाया रेजुलेशन, तो ये आपके लिए भी पता नहीं होगा यार क्या होता है, तो उसके लिए फिर आपको थोड़ा इंतजार और करना होगा। तो इसलिए आपको मैं सिंपल में बता दूं कि यहाँ पे जो बोला है इन्होंने कि जो रेजुलेशन होता है ऐसे इलेक्ट्रॉनिक माइक्रोस्कोप का वो जो लिमिटेड होता है finally by the fact that electron can also जो है बिहेव ऐसा वेव। अब बोल रहे हैं कि जो इसका जो रेजुलेशन होता है वो क्या हो जाता है, उसकी रेंज वगैरह में जाता है। और आगे उन्होंने बोला है ऐसे सच जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप जो है लिमिटेड हो जाते हैं फाइनली इस फैक्ट से कि जो इलेक्ट्रॉन होता है वो भी एक वेव की तरह नेचर शो करता है। मतलब कि हम जो है जो इलेक्ट्रॉन वाला माइक्रोस्कोप है उसमें भी हम कुछ लिमिटेशन आ जाती हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन भी वेव नेचर को शो करता है इस कारण से। और इसको भी आप इन्होंने लिखा है क्लास ट्वेल्थ में ही पढ़ोगे। तो ये देखो सब जो है क्लास ट्वेल्थ का ही है आपका, मैं बोल रहा हूँ और अभी आप मैं बता भी रहा हूँ तो आप कुछ कई बच्चे ऐसे होंगे जो कंफ्यूज हो रहे होंगे, तो इसमें मेरी कोई गलती नहीं है, एन सी ई आर टी की गलती है। एन सी ई आर टी ने आपको इस तरह से डिज़ाइन किया है, जो यहाँ पे लिखा है वो मैं आपको बता रहा हूँ। यदि मैं आपको उससे थोड़ा बाहर बता दूंगा तो आप फिर और कंफ्यूज हो गए, इसलिए जो यहाँ पे लिखा है बस उसको सुनते जाओ। आगे इन्होंने लिखा है कि जो वेवलेंथ होती है ऑफ एन इलेक्ट्रॉन की can be small as fraction of an angstrom के, मतलब कि जो हमारा क्या है इलेक्ट्रॉन जब अपनी वेवलेंथ को प्रोड्यूस करता है, अब देखो अब इलेक्ट्रॉन किस तरह से वेव को प्रोड्यूस करता है, क्या करता है, वो भी आपको मैं थोड़ा बता देता हूँ, क्योंकि क्या होता है आपको आगे समझ नहीं आएगा। तो जो इलेक्ट्रॉन हमारा क्या करता है, एक वेव नेचर को शो करता है, ये आपको जो है मैंने Chemistry में बताया था, है ना। तो वहाँ पे जब ये अपनी वेव नेचर को शो करता है तो उस वेव नेचर का जो फ्रैक्शन रहता है वो इतना स्मॉल रहता है जो कि एंगस्ट्रॉम में जाता है, मतलब कि ten the power minus ten के तकरीबन वो उसकी वेवलेंथ जाती है, जिसके कारण हम इसका यूज़ कर सकते हैं किसमें, उस वाले उस मतलब कि जो हमारा क्या है कोई भी एक एटम वगैरह है तो उसका हम जो है साइज वगैरह को फाइंड करने के लिए या फिर उसको जो है समझने के लिए इस वाले जो है माइक्रोस्कोप का यूज़ कर सकते हैं। और सच इलेक्ट्रॉन जो माइक्रोस्कोप होते हैं जिसका रेजुलेशन जो होता है वो जीरो पॉइंट सिक्स एंगस्ट्रॉम होता है, हैव बीन बिल्ड, और ऐसे बन भी चुके हैं अभी। और दे कैन ऑलमोस्ट रिजोल्व कर पाते हैं वो किसको, एटम्स को और मॉलिक्यूल्स को, है ना, मटेरियल में। और इन रिसेंट टाइम में भाई साहब जो है ट्यूनलिंग माइक्रोस्कोप भी आपकी डेवलप हो चुकी है, मतलब कि जो है इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप भी पुराना हो गया है और उससे भी नया एक उपकरण हो रहा है आपका क्या, ट्यूनिंग, है ना, ट्यूनलिंग आपका माइक्रोस्कोप भी। अब देखो एक और चीज़ समझ लो, जैसे आपको ये बड़ा आया टनलिंग माइक्रोस्कोपी, अब बोलोगे सर इसको भी हमको डिटेल में बता दो ये क्या होता है, तो भैया ये जो है आपकी चीज़ें मैं यदि आपको अभी डिटेल में बता दूंगा तो ये आपको कंफ्यूज और कर देंगे उल्टा, क्योंकि अब जैसे टनलिंग माइक्रोस्कोपी है, क्या आपने अभी माइक्रोस्कोप को सही से पढ़ लिया है, क्या, क्या होता है, कैसे बनता है, तो आपको जो है बेवकूफ़ी होगी यदि मैं आपको ये बताऊंगा भाई कि टनलिंग माइक्रोस्कोपी क्या है। इस तरीके से मैं आपको जो है सिंपल ये वर्ड जो हाईलाइट करा रहा हूँ उनको बस याद कर लो, क्योंकि कभी ये पूछेंगे तो आपसे इतना भी पूछेंगे कि कौन सा भी हालांकि में से डेवलप हुआ जिससे कि हम इलेक्ट्रॉन वगैरह का या फिर हम जो है एटम वगैरह का साइज जो है मेजर कर सकते हैं, आपको ऑप्शन दे देगा तो आप उसमें लगा देना भाई टनलिंग माइक्रोस्कोपी। तो उस इतना डिटेल में आप मत जाओ, इसलिए मैं आपको सिंपली उतना बता रहा हूँ जो आपको ट्वेल्थ में बहुत काफ़ी हद तक मदद करेगा, इसलिए बस ध्यान से सुनो जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। तो यहाँ पे बोला इन्होंने टनलिंग माइक्रोस्कोपी भी डेवलप हो चुकी है और जो कि क्या है अगेन द लिमिट ऑफ जो resolution is better than the angstrom के, मतलब कि इसकी भी कुछ लिमिट भी है और क्या है इसका जो रेजोल्यूशन है वो अच्छा है एंगस्ट्रॉम से भी। और it is possible to estimate the size of molecule, और उससे ये जो है संभव हो गया हम साइज को और जो है मॉलिक्यूल्स की जो साइज है उनको मेजर कर पाएँ। तो अब यहाँ पे इतना जो ऊपर का ये पोर्शन था, मुझे पता है कईयों को कंफ्यूज भी किया होगा और कईयों को बात समझ भी आई होंगी, लेकिन आप इससे डरिएगा मत कि यार ये जो सर ने पढ़ाया हमें तो आधा कुछ समझ नहीं आया आधा कुछ आया। तो यहाँ पे ये जो पॉइंट है एनसीईआरटी में पूरा आपको नहीं दिया गया है। यहाँ पे कुछ ऐसी बातें हैं जो आपको इन्होंने कर दी हैं, लेकिन अभी तक आपने उनका जो है ए तक भी नहीं पढ़ा है, इसलिए यहाँ पे कुछ भी आपको कन्फ्यूजन गई होगी तो बिल्कुल मत घबराना, क्योंकि ये जो पूरा टॉपिक है आपको क्लास ट्वेल्थ में <clears throat> बहुत आसानी से और अच्छे से समझ आएगा। इसलिए इस टॉपिक में इतनी कोई भी खास आपके लिए इंपॉर्टेंट क्लास इलेवेंथ के लिए नहीं है। अब जो आपके लिए क्लास इलेवेंथ के लिए जो इम्पोर्टेंट है वो यहाँ से शुरू है और उसको ध्यान से सुनो। मैं उसको बता रहा हूँ कि किस तरह से ये मेथड वगैरह आपकी यूज़ आती है, कौन सी मेथड का यूज़ करके हम किसी भी जो है मॉलिक्यूल्स का एक साइज पता करते हैं। तो ज़रा ध्यान से सुनो। अब यहाँ पे हम पढ़ना शुरू करते हैं। यहाँ पे लिखा है कि एक जो है सिंपल मेथड का हम यूज़ करते हैं एस्टिमेटिंग करने के लिए एक molecular size को, एक oleic acid का, जो कि गिवन बिलो है, आपको नीचे दी गई है। अब यहाँ पे जो हम molecular size निकालेंगे वो निकालेंगे oleic acid का। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा यार कि oleic acid ही क्यों, क्योंकि oleic acid क्या होता है, थोड़ा लार्जर होता है अन्य एसिड वगैरह या अन्य मॉलिक्यूल्स के साइज में, और इसके अलावा ये जो है आसानी से एवोपरेट वगैरह नहीं होगा जब हम इसको measurement करेगा, ये थोड़ा सॉल्यूबल भी है इसलिए भी हम इसका यूज़ कर रहे हैं। तो अब यहाँ पे हम oleic acid का यूज़ कर रहे हैं, जो कि किस तरह से इसका measurement किया जाता है इसके मॉलिक्यूल्स का, वो आपको नीचे वगैरह बताया हुआ है। अब उसको समझने से पहले कुछ बातें मैं आपको बता देता हूँ जिससे कि आपको आसानी से ये टॉपिक समझ आएगा। देखिए क्या होता है, आपने देखा होगा कि जब हमारे कुछ मॉलिक्यूल्स होते हैं इस तरीके से, तो वो क्या होते हैं, ग्रुप में एक गुच्छे में इस तरह से रहते हैं, आपने देखा होगा। अब हम क्या करें कि इन मॉलिक्यूल्स को इतना जो है क्या करते हैं, इस तरीके से कोई भी एक सरफेस वगैरह पर रखें और इसको इनसे दबा वगैरह दें या फिर कोई भी एक फैला दें एक सरफेस पे, तो इतना कोई ऐसा फैला दें कि इनका जो मॉलिक्यूल्स रहे वो इनका क्या हो जाए, सिंपली एक एक इस तरह से आ जाए, मतलब कि इनका जो मॉलिक्यूल्स रहे यहाँ पे कोई दो ना हो तीन ना हो, वो सारे के सारे एक तरीके से यहाँ पे फ्लैट होकर पूरे एरिया में फैल जाए। अब जब एरिया में ये फैल जाएंगे तो हमारा जो भी इस जो ये जो लिक्विड वगैरह फैला उसकी जो हाइट होगी, ये वाली जो हाइट जिसे हम एच या फिर आपकी बुक में टी से डिनोट किया, मैं टी से डिनोट कर देता हूँ, तो जो हाइट होगी वो इसके डायमीटर के बराबर होगी, सही है। अब आप बोलोगे कि यार ये टी को कैसे निकाला जाएगा, तो टी को निकालने के लिए हम एक सिंपल मेथड ये लगाते हैं कि हम जानते हैं जो वॉल्यूम जो होती है आपकी, वॉल्यूम जो होती है वो क्या होती है आपकी एरिया, या फिर मैं बोलता हूँ सिंपली लेंथ इंटू में ब्रेथ इंटू में हाइट होती है। अब यहाँ पे हमने एक और चीज़ पढ़ी है भैया कि लेंथ और ब्रेथ का जो मल्टीप्लाई होता है वो हमें एरिया देता है, जिसे मैं ए से डिनोट कर देता हूँ, और एच आपका इस तरह से एच ही रहेगा। यहाँ पे देखिए ज़्यादा स्क्रॉल हो गया ये, तो यहाँ पे एच ऐसे ऐसे ही रहेगा। अब यहाँ पे हमें क्या पता है, तो हमें जो है यहाँ पे वॉल्यूम पता होगी जिस भी हम लिक्विड को ले रहे हैं उसकी, और हमें जो ए है मतलब जो एरिया वो भी पता रहेगा। कैसे कि जो आपका ये फैला हुआ है तो हम उसका एरिया कोई भी इंस्ट्रूमेंट वगैरह या किसी ग्राफ वगैरह से उसका एरिया मेजर कर लेंगे, तो हमें एरिया पता रहेगा, वॉल्यूम पता रहेगा, तो हम इन दोनों का यूज़ करके इस एच को निकाल सकते हैं जो कि आपकी बुक में टी बोला गया है। तो हम उस टी को निकाल लेंगे, और टी को यदि हमने फाइंड कर लिया तो हम उसका क्या कर पा रहे हैं, एक्चुअली में उसका डायमीटर फाइंड कर पा रहे हैं, तो हमें उसका डायमीटर मिल जाएगा। तो इस तरीके से ये आपको पूरा आपकी बुक में बताया गया, मतलब कि एच इक्वल टू आपका we over ए करके इस तरह से आपको ये रिलेशन बनानी है। फिर वहाँ पे हम और आगे और भी चीज़ें हैं वो भी हम देखेंगे, लेकिन इतना जो है मेन फंडा जो आपका यहाँ पे लगने वाला है। मैं इसको इरेज नहीं कर रहा हूँ क्योंकि जो है आप इसको थोड़ा इंट्रो जो है नोट भी वगैरह कर लो, और बाकी का मैं आपको यहाँ से स्टडी करके बता रहा हूँ। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, oleic acid का measurement करने जा रहे हैं, जो कि क्या है एक सोपी लिक्विड है और जिसका जो क्या है लार्ज molecular size होता है, जो कि ten the power minus nine metre के तकरीबन है। आप बोलोगे अब ये ten, ten the power minus nine भी कहाँ से भैया इतना बड़ा हुआ, तो भाई एक मॉलिक्यूल्स को देखते हुए उसकी रेंज को देखते हुए उनमें से ये थोड़ा लार्ज है, समझ गए। आगे देखो जो आइडिया है इस टू फर्स्ट, जो आइडिया आया है कि भैया किस तरह से ये measurement करा जाता है, वो किसको देखते हुए आया है, इसकी मोनो मॉलिकुलर लेयर को देखते हुए हमें आया है of oleic acid on a water surface. तो हम इसमें क्या करेंगे, अब मैं थोड़ा सा और ब्रीफ में बता दूं, हम क्या करने वाले हैं कि हम oleic acid, ऑयल जो oleic acid है उसको लेंगे। तो हम oleic acid को क्या करेंगे, इसका हम वन सेंटीमीटर क्यूब का क्या लेंगे, वॉल्यूम वगैरह लेंगे oleic acid की। उसमें हम क्या करेंगे, इस तरीके से एक, एक टेस्ट ट्यूब लेंगे जिसको हम अभी के लिए बोल देते हैं ए। अब यहाँ पे जो है क्या है, नाइनटीन सेंटीमीटर क्यूब एल्कोहल जो है पहले ही से इसमें रखा हुआ है। इस तरीके से हमने क्या किया, जो हमारा वन सेंटीमीटर क्यूब जो हमारा क्या था, ये oleic acid था, उसको हमने क्या करा, इसमें डाल दिया। और डालने के बाद जो क्या हुआ कि यहाँ पे ट्वेंटी सेंटीमीटर क्यूब का हमारा ओइलिक प्लस आपका एल्कोहल का यहाँ पे हमें एक सॉल्यूशन मिल गया। तो ये हमारा जो ए है वो उसमें क्या है, ट्वेंटी सेंटीमीटर क्यूब का ऑयलिक और अल्कोहल का सॉल्यूशन रहेगा। अब यहाँ पे एक और जो है डाउट में डालो कि अल्कोहल ही क्यों यूज़ हुआ है। अल्कोहल इसलिए यूज़ हुआ है क्योंकि जब इसका हम सरफेस एरिया जब मेजर करेंगे तो अल्कोहल एक ऐसा जो है सब्सटेंस है जो कि क्या हो जाएगा, वहाँ से इवोपरेट हो जाएगा और सिंपल हमें सिर्फ oleic acid ही वहाँ पे मिलेगा। तो मतलब कि वहाँ पे जो सरफेस एरिया हमें फाइंड होगा वो सिर्फ oleic acid का होगा, अल्कोहल वहाँ पे नहीं होगा, इसलिए हम अल्कोहल ले रहे हैं। और एक और बात किया रहे, हम अल्कोहल को क्यों मिला रहे हैं, क्योंकि इसको हमको करना इतना डाइल्यूट करना है कि डाइल्यूट होने से क्या हो जाए कि इसकी जो हमें एकदम पतली से पतली लेयर मिले, मतलब कि जो हमारा oleic acid होगा अभी कुछ कंसंट्रेशन है उसमें, और कंसंट्रेशन, अ, मतलब कि उसको कंसंट्रेट है, अब उसको हमको क्या करना है, बिल्कुल डाइल्यूट करना है। डाइल्यूट का मतलब होता है एकदम पतला, तो पतला करने के लिए हम उसमें इतना अल्कोहल मिलाते जाते हैं कि एकदम वो क्या हो जाता है, एकदम पतला हो जाता है। और पतला होने के बाद हम क्या करते हैं, उसमें एक जो है कंटेनर वगैरह ले लेते हैं और वहाँ पे हम क्या करते हैं, उसकी एक उसको वाटर से भर देते हैं और वाटर की सरफेस पे फिर उसको हम डालते हैं उस सॉल्यूशन को। वहाँ पे भी क्या होता है, वो फैल जाता है, फिर उसका एरिया वगैरह measurement होता है। अब ये सारी बातें जो है अभी करने से आपको तो कन्फ्यूजन जरूर होगी, इसलिए मैं आपको पढ़ के बताता हूँ, फिर हम आगे चल के इसको हम और डीपली समझेंगे। तो यहाँ पे बोल रहे हैं we dissolve one centimetre cube of oleic acid in alcohol to make a solution of a twenty centimetre cube. तो हम क्या करेंगे, एक सेंटीमीटर क्यूब oleic acid लेंगे और उसको जो है मिला देंगे अल्कोहल के संग और हम बना लेंगे हमारा ट्वेंटी सेंटीमीटर क्यूब का एक सॉल्यूशन। और फिर हम क्या करेंगे, then we take a one centimetre cube और उस सॉल्यूशन जो हमारा बना है अल्कोहल और आपका जो है oleic acid का, उसमें से हम क्या करेंगे, वन सेंटीमीटर क्यूब उस सॉल्यूशन का लेंगे और उसको फिर हम डाइल्यूट कर देंगे उस अल्कोहल के संग और फिर हम बना लेंगे क्या हमारा ट्वेंटी सेंटीमीटर क्यूब का फिर से एक सॉल्यूशन। मतलब, मतलब यहाँ पे हो क्या रहा वो जरा सुनो। तो यहाँ पे हो इतना रहा है कि हम क्या कर रहे हैं, ध्यान से सुनना कि हम यहाँ पे क्या करेंगे, पहली टेस्ट ट्यूब लेंगे आपकी जिसे हम बोल रहे हैं ए। यहाँ पे हमने क्या किया है अल्कोहल का, यहाँ पे मैं जो अल्कोहल होगा उसको रेड से कर देता हूँ और आपका जो येलो है उसको oleic acid से कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे अल्कोहल और ये oleic acid का जो है क्या करा है, एक सॉल्यूशन प्रिपेयर कर लिया है जिसको हम बोल रहे हैं कितना, ट्वेंटी सेंटीमीटर क्यूब। और इसमें क्या हमारा अल्कोहल, ये अल्कोहल रहा आपका प्लस आपका यहाँ पे ओलिक भी है, है ना। तो यहाँ पे ये है, हम एक क्या करेंगे, फिर एक बी वाली टेस्ट ट्यूब लेंगे और बी में क्या करेंगे, हम इस वाली टेस्ट ट्यूब ए में से वन सेंटीमीटर क्यूब का ये पूरा सेंटी जो हमारा सॉल्यूशन है उसको निकाल के यहाँ पे भर लेंगे। तो यहाँ पे क्या हमारा वन सेंटीमीटर क्यूब यहाँ से निकाल के हमने इसमें फिल किया, ये हमारा बी है। तो वन सेंटीमीटर क्यूब, अ, जो हमारा क्यूब जो है इतना वॉल्यूम का इतना जो हमने सॉल्यूशन oleic acid का और इसका अल्कोहल का यहाँ पे इसमें फिल कर लिया है ना। इसको भी थोड़ा येलो कर देते हैं जिससे आपको जो है कंफ्यूजन नहीं होगी। तो ये हमारा ये है। फिर आगे हम क्या करेंगे कि इसमें से इसको लेंगे, है ना, मतलब ये बी को लेंगे और एक अनादर टेस्ट ट्यूब हम मतलब हम एक वो बनाएंगे, उसमें हम क्या करेंगे, जिसे हम सी से नोट कर देते हैं, उसमें फिर हम इस वन को डाल के, वन को डाल के इस जो वन है उसको डालेंगे यहाँ पे, और फिर हम 20 सेंटीमीटर क्यूब का फिर से एल्कोहल प्लस आपका ऑयल का सॉल्यूशन बना लेंगे। और फिर इस वाले में से हम क्या करेंगे, 1 सेंटीमीटर क्यूब को निकालेंगे और उस 1 सेंटीमीटर क्यूब को निकाल के हम क्या करेंगे, एक ब्यूरेट लेंगे। और ब्यूरेट होता है कोई नहीं है, एक ड्रॉपर होता है जिसमें हम क्या करते हैं, इस तरह से वॉल्यूम वगैरह होती है उसमें, तो उसको हम क्या करेंगे, जो 1 सेंटीमीटर क्यूब है उसको उस ब्यूरेट में फिल कर देंगे। ब्यूरेट में ड्रॉपर लगा होता है जिसको हम क्या करते हैं, यहाँ से एक डायल रहता है उसको हम घुमाते जाते हैं, उससे एक एक बूंद करके निकलती जाती है। और उन एक एक बूंद को हम क्या करेंगे, एक हमारे पास एक ट्रॉ होगा, मतलब एक कंटेनर टाइप का होगा, उसमें क्या करेंगे हम एक लाइकोडियम पाउडर डाल के पहले तो वहाँ पे लेयर क्रिएट कर लेंगे। फिर उसमें जब हम ये जो बूंदें वगैरह गिराएंगे तो वहाँ पे क्या होती जाएगी, एक जो ये जो oleic acid है उसकी एक सरफेस वहाँ पे एक जनरेट होती जाएगी। इस तरीके से वहाँ पे एक सरफेस बन जाएगी और वो जो इतनी सरफेस मतलब पतली बनेगी कि वहाँ से क्या करेंगे हम ग्राफ पेपर को लेके उसके ऊपर इस तरीके से चिपका देंगे और वहाँ से हमें ग्राफ पेपर पे इस तरीके से क्या मिलेगा, जो भी वहाँ पे वो शेप क्रिएट कर रहा होगा वो शेप हमें मिल जाएगा, चाहे वो इस तरह से मिले कैसा मिले, तो उस ग्राफ पेपर हमें वो जो है क्या मिल जाएगा, शेप मिल जाएगा इस तरीके से। तो उस शेप को हम पैक करेंगे, कुछ भी मैथमेटिकल इक्वेशन जो भी इंटीग्रेशन का तरीका उससे उसको एरिया निकाल लेंगे। वॉल्यूम हमें पता ही थी, है ना। अब वॉल्यूम हमें कैसे पता रहेगी, तो वॉल्यूम हमें ऐसे पता रहेगी कि हम इसमें जब ये फिल करके क्या करेंगे, जो हम बूंद बाई बूंद को गिरा रहे हैं उनको हम देखते जाएंगे कि हमने जब एक बूंद गिराया तो यहाँ पे कितनी वॉल्यूम कम आई, और फिर उसका हम जो है अभी आगे चल के मैं फॉर्मूला बताऊंगा किस तरह से होगा, वो सब हम करेंगे। अब बात ये आती है कि इतना लंबा हम प्रोसीजर ये कर क्यों रहे हैं, मतलब कि इसमें 20 बनाया, फिर इसमें डाला, फिर उसमें से हमने इसमें डाल के इतना बनाया, फिर इसमें से हमने 1 सेंटीमीटर क्यूब निकाला, ये हम क्यों कर रहे हैं? ये हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि पहले हमने क्या किया कि जो हमने 20 सेंटीमीटर क्यूब एल्कोहलिक और आपका जो है एल्कोहल ओइलिक का जब हमने बनाया सॉल्यूशन, तो उसमें जो हमारा ओइलिक की कंसंट्रेशन हो गई वो कितनी हो गई, वन बाई ट्वेंटी हो गई। और यहाँ पे हमारी कितनी है, वन बाई, माफ़ कीजिएगा यहाँ पे वन बाई कितनी होगी हमारी सिक्सटी, हाँ ट्वेंटी होगी, माफ़ कीजिएगा, तो वन बाई ट्वेंटी होगी और यहाँ पे भी वन बाई ट्वेंटी हो गई। फिर आगे जो देखेंगे हम कि जब हमने क्या किया है, इस वाले में देखेंगे तो वन बाई ट्वेंटी हमें इसकी कंसनट्रेशन मिलेगी, और जब हमने इस ट्वेंटी में डाल दिया तो फिर हमें फिर जो ऑयलिक की मिलेगी वो one by twenty multiply by one by twenty concentration मिलेगी इस ऑयलिक की। अब हमने इसको इतना सारा क्या कर दिया, कम कर दिया, मतलब आप देखोगे कि वन ओवर फोर हंड्रेड की ये लगभग बराबर है, और उसको आप डिवाइड करके देखिएगा तो आपको वैल्यू मिलेगी, और वो इतना जो है कितना कम हो गया कंसंट्रेशन इसका। अब कंसंट्रेशन से इसको हम कर क्या रहे हैं, इसको हम डाइल्यूट कर रहे हैं, इसलिए हमने ये सारी प्रोसेस को डाइल्यूट करने के लिए लगाई। और जब वो डाइल्यूट हो गया तो फिर उसको हमने इसका वन सेंटीमीटर क्यूब लेके इसको हमने ब्यूरेट वगैरह में डाल के और वहाँ से इसका हमने ऑब्जर्वेशन ले लिया। ये सारी हम तरीके वहाँ पे करेंगे। अब जरा देखो आगे हो क्या रहा है, उसको जरा हम स्टडी करते हैं यहाँ से हम। तो यहाँ से लिखा है आपका ट्वेंटी सेंटीमीटर क्यूब आपका यू जो using alcohol so the concentration जो सॉल्यूशन की बनेगी वो कितनी बनेगी आपकी वन सेंटीमीटर क्यूबिक करके बनेगी। अब देखो एनसीईआरटी में उन्होंने डायरेक्ट लिख दिया, अब मैं आपको ये सारा टेस्ट ट्यूब वगैरह नहीं बताता तो आप जो है पढ़ पढ़ के थक जाता है, आपको समझ नहीं आने वाला था यार कि यहाँ पे हो क्या रहा है। इसलिए ये जो आपको दिया मैंने जो रेट से इसमें पूरा हाईलाइट किया वो क्या है, कंसेंट्रेशन है उस ऑयल की। फाइनली जब आपने ये सब कुछ करा, ट्वेंटी मिलाया, वन निकाला, वन निकाल के ये सब किया, तो वहाँ से जो उसकी फाइनली कंसंट्रेशन आई oleic acid की वो आई आपकी one over twenty multiply by twenty centimetre cube, इतनी आ गई। आगे देखो क्या होगा अब नेक्स्ट अगली जो प्रक्रिया में हम क्या करेंगे, टाइटली स्प्रिंकल सम जो है लाइकोपोडियम पाउडर लेंगे on the surface of water के in the large trough and put जो है अब ट्रॉक का मतलब होता है आपका क्या है, एक पतीला टाइप का है ना, तो एक पतीला या फिर जो है आपका कुछ कुछ भी चीज़ें ले सकते हो आप जो कि क्या हो कंटेनर की तरह हो, तो उसको लेंगे, उसमें पानी को डालेंगे। फिर हम क्या करेंगे, अब मैं आपको बता देता हूँ और थोड़ा बना के जिससे आपको और कन्फ्यूजन मिटेगी। इस तरीके से कंटेनर को लिया हमने, ये आपका एक कंटेनर है, इसमें हम क्या करेंगे, ये आपका पूरा एक वाटर से ये फिल है, ये रहा वाटर इसमें। तो इसमें जब ये पानी भरा हुआ है तो हम क्या करेंगे, कोई लाइकोडोमियम जो है पाउडर को डालेंगे जो कि पीला पीला इस तरीके से इसमें एक पूरा आ जाएगा। ये रहा आपका क्या, लाइकोपोडियम पाउडर, ये पूरा हमने पाउडर डाला तो पाउडर ये पूरा पीला पीला इस तरीके से हो गया। फिर हम क्या करेंगे आपका एक हम इस तरीके से एक सेटअप तैयार, तैयार करेंगे, इस तरीके से एक सेटअप बनेगा। ये मैं पूरा आपको बना रहा हूँ, ध्यान से देखते जाओ। इस सेटअप में क्या होगा कि इस तरीके से एक ब्यूरेट वगैरह को हम लगाएंगे, इस तरीके से ये ब्यूरेट होगा। ब्यूरेट में क्या रहेगा, एक ड्रॉपर रहेगा और यहाँ से एक नॉब रहेगा इसको, जिसको हम घुमाते जाएंगे हमको ड्रॉप बाय ड्रॉप मिलते जाएगा। यहाँ पे इस तरीके से हमें लिखी रहेंगी आप कितनी वॉल्यूम जो है उसकी oleic acid की ले रहे हो, उसको हम यहाँ पे फिल करेंगे। ड्रॉप बाय ड्रॉप जब यहाँ से क्या करेंगे, ऑयल को मैं इस तरह से बना देता हूँ। तो जब इसमें से हम ऑयल को जो है क्या कराएंगे, गिराएंगे तो इसकी ड्रॉप वगैरह गिरती जाएंगी। यहाँ पे उन ड्रॉप को भी काउंट करेंगे और संग में जो उसकी वॉल्यूम कम हो रही है उसको भी काउंट करेंगे, तो वो सब हम काउंट करेंगे। यहाँ से जब एक ड्रॉप गिराते जाएंगे इस तरीके से, ये जो ड्रॉप रहेंगी वो आपकी फैलती जाएंगी और इस तरीके से एक एरिया वगैरह ये क्रिएट कर लेंगी यहाँ पे। और वहाँ से जब ये एरिया पूरा एक फिल हो जाएगा तो हम एक ग्राफ पेपर लेंगे और उस ग्राफ पेपर को उसके ऊपर जो है रख देंगे। और रखने से क्या होगा कि यहाँ पे हमें क्या होगा कि एक ग्राफ पेपर भी बना लेते हैं हम, तो आपका जो है अलग कलर में बनाते हैं। तो वहाँ से जो ग्राफ पेपर आपको जो मिलेगा मैं आपको बताता हूँ। तो आपको इस तरीके से ग्राफ रहेगा आपका ये, तो ये आपको जो है ग्राफ है। तो वहाँ ग्राफ में क्या होगा कि जो आपने क्या किया है, जो ऑयल लिया है वो आपको कुछ इस तरीके से वहाँ पे जो भी शेप का वो मिलेगा वो आपको मिल जाएगा। तो ये इस तरीके से आपको ये शेप मिलेगा वहाँ पे। और आप जो है मैथमेटिकल कोई भी जो है यूज़ करके, आपने कई सारी मैथमेटिकल आपने फॉर्म पढ़ी है, क्लास आप इलेवेंथ में भी कई सारे पढ़ चुके हो और क्लास ट्वेल्थ में भी खासकर पढ़ोगे, तो उन सभी तरीक़ों को हम जो है लगा के इसका एरिया निकाल लेंगे। और जब वो हमें एरिया पता चल जाएगा तो उस एरिया को हम जो है ले लेंगे, वॉल्यूम हमें पता ही रहेगी कि कितनी वॉल्यूम हमने निकाली है। तो इन सारी चीज़ों का यूज़ करके हम सिंपली क्या कर पाएंगे, वहाँ से फाइंड कर लेंगे आपका कि कितना हमने जो है मतलब कि कितनी इसकी हाइट आई और उस हाइट से हम उसका जो है डायमीटर फाइंड कर लेंगे। तो ये यहाँ पे लिखा है put one drop of this solution in the जो है वाटर। और फिर बोल रहे हैं जो oleic acid आपका ड्रॉप होगा स्प्रेड इनटू जो है थिन लार्ज एंड जो है रफली सर्कुलर फिल्म ऑफ molecular thickness on the water surface, जो मैंने बताई है वो ही इन्होंने बोला है कि इस तरह से वो लेयर बन जाएगी वहाँ पे। और then फिर हम क्या करेंगे, बी क्विकली मेजर कर लेंगे डायमीटर ऑफ जो है thin film to get it जो है एरिया है। तो हम उसका जो अभी फिल्म बन रही है वहाँ पे उसका डायमीटर वगैरह निकाल के और जैसे भी करके हम एरिया वगैरह को फाइंड कर लेंगे। और जो एरिया हमारा ए होगा, suppose we have dropped N drop, यदि हमने एन ड्रॉप को वहाँ से निकाला है इन द वाटर, तो initially we determine the approximately volume जो होगी ईच ड्रॉप की वो होगी कितनी, वी सेंटीमीटर क्यूब। मतलब कि हमने एन निकाली है तो क्या होगा, सिंपली वहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा एन वी वॉल्यूम होगा। मतलब इसका ये है मेरे प्रभु, जैसे यहाँ पे तो मैंने ब्यूरेट ले लिया, मतलब ब्यूरेट ना होता या कुछ और होता तो वहाँ से जितना आप निकाल रहे हो, आपने क्या निकाला होगा, जैसे कि वन वॉल्यूम सेंटीमीटर क्यूब निकाली, फिर आपने जो है मतलब वन कैसे, आपने एक बूंद निकाली तो वन वॉल्यूम सेंटीमीटर क्यूब, आपने टू निकाली तो टू भी सेंटीमीटर क्यूब, इस तरह से आपने एन दी, आपने क्या निकाल ली, ड्रॉप निकाल ली, तो उनको आप लिखोगे कैसे करके, आप उसको लिखोगे एन वी सेंटीमीटर क्यूब करके। ये आपका क्या दे देगा वहाँ पे, ये वॉल्यूम दे देगा उन एन ड्रॉप की सॉल्यूशन की। और यहाँ से जो हम क्या कर पाएंगे, amount of oleic acid in this solution जो हम क्या कर पाएंगे वहाँ से निकाल। और हम देखो ये, ये जो निकाला हमने एन बी सेंटीमीटर क्यूब, वो निकाला क्या, उस सॉल्यूशन की वॉल्यूम। लेकिन उस सॉल्यूशन में हमारे पास oleic acid की क्या कंसंट्रेशन है तो वो हमने पता करी थी, उसका जो है वो वन बाय फोर हंड्रेड है, इसलिए हमने इसको जो है फोर हंड्रेड से डिवाइड कर दिया है एनवी को। तो यहाँ से हमें क्या मिला कि ऑयलिक की कंसंट्रेशन मिल गई, ऑयल, ऑयलिक की वॉल्यूम मिल गई। तो इस वाले तरीके से हम ऑयलिक की, जो oleic acid है उसकी वॉल्यूम पता कर लेंगे। एरिया आपने फाइंड कर चुके हो, सारी वैल्यू को हम इस फॉर्मूले में पुट करेंगे। देखिए क्या लिखा है, this solution of oleic acid spread very fast on the surface of water and form a very thin layer of जो thickness T. If this जो है spread to form a जो है film of area जो कि ए सेंटीमीटर क्यूब, uh, स्क्वायर है, तो then the thickness of जो है फिल्म होगी वो आपकी T is equal to volume of the film over area of the film होगा। अब यहाँ पे जो है मैं वही बोल रहा हूँ कि आपने जो अल्कोहल इसलिए मिला था कि वो एवेपोरेट हो जाएगा, तो आपको सिंपली जो आपको एरिया मिलेगा वो किसका मिलेगा, oleic acid का। और ये सब तरीका है, इससे आपको टी मिल जाएगा। टी मिलने के बाद आप सिंपली जो है उसको कंपेयर कर सकते हो उसके डायमीटर से। अब आगे बोला इन्होंने कि if we assume that the film has a monomolecular thickness, यदि हम मान के चलें कि उसकी जो फिल्म की थिकनेस थी वो मोनोमोलिकुलर थी, तो वो जो उसके डायमीटर के बराबर होगा, उसकी रेंज ये सब होगी, ये यहाँ पे लिखा हुआ बिल्कुल सिंपल। समझने वाला पॉइंट आपके लिए जो है आ गया समझ। अब आगे हम देखेंगे इन एग्जाम्पल को और भी जो है कुछ टॉपिक होंगे उनको। तो इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं। यदि पूरा आपको समझ आएगा तो प्लीज़ एक लाइक जो हिट जरूर करके जाइएगा। बाकी मैंने आपको ऐसा कोई भी जो है इसमें ये चीज़ें नहीं छोड़ी जो आपको समझ नहीं आई होंगी या फिर आपको जो है इसमें कोई भी डाउट गया होगा। मैं आपसे फिर से बोल देता हूँ, जो ये वाला पोर्शन था आपका, ये पूरा जो है इन्होंने कन्फ्यूज़न के लिए नहीं, आपको इंट्रोडक्शन के लिए डाला था। ये जो होगा आपको क्लास ट्वेल्थ में जो है जाके समझ पूरा आएगा, इसलिए उसको जो है इतना ध्यान मत दीजिएगा यदि आपको कोई ऐसे टॉपिक कुछ समझ नहीं आया है तो। लेकिन जो आपके लिए क्लास इलेवन के लिए जो इम्पोर्टेंट है वो यहाँ से है और यही आपके लिए था और ये आपको समझना था, वो मैंने आपको पूरा समझा दिया। इसलिए इस लेक्चर में हम इतना ही रखते हैं। आपने पूरा देख लिया तो ऑल द वेरी बेस्ट।